नहर के अंदर से खुदवाई करके अपना पाइपलाइन ले जाएं और बगल से रेलवे लाइन ले जाएं।
आप लोग जमीन अब नहीं देंगे?
नहीं देंगे, किसी भी कीमत पर नहीं देंगे, भरी लड़ते लड़ते मर जाएंगे।
आपका भी जमीन जा रहा है?
पहले भी छह एकड़ गया है, आज भी दो एकड़ जा रहा है।
पहले छह एकड़, अब दो एकड़।
और उस भी छह एकड़ का आज तक से मेरा भुगतान नहीं हुआ है, नोटिस किया ना आज तक भुगतान दिया।
एक भी रुपया नहीं
इस इसी गांव में दो चार किसान वैसे हैं जिनको आज तक नोटिस नहीं दिया गया और नहीं तो उन लोगों का भुगतान किया गया।
हाँ। आपका पूरा जमीन कितना है?
पूरा जमीन तो
नहीं नहीं, आपका कितना है? सिर्फ आपका सब चला गया उसी में।
सोलह एकड़ कहीं रहे, हाँ।
अब क्या कीजिएगा?
अब क्या करेंगे, भीख मांगेंगे और क्या करेंगे।
कहना नहीं चाहते हैं।
आपका जमीन कितना गया है?
हमारा साढ़े तीन बीघा गया है।
साढ़े तीन बीघा गया। आपका पूरा जमीन कितना है?
हमारा साढ़े तीन बीघा था, था।
आपका तीन ही बीघा जमीन है सर?
साढ़े तीन बीघा सब चला गया।
सब चला गया।
अब हम बताइए क्या कर सकते हैं?
वहीं पर खेत में था पूरा?
पूरा खेत वहीं पर था, बीच में, प्लांट एकदम बीच मध्य बीच में था।
जहाँ पर पावर प्लांट
हम लोग रहने का जगह नहीं है, पैसा तो सब खा पी के बराबर कर दिए। अब क्या करेंगे? भीख मांगे तो कोई भीख भी नहीं देगा।
खेती कहाँ करेंगे बताइए? बक्सर के चौसा में है, चौसा के मनारपुर गांव में है और यहाँ पर किसानों को मारा पीटा गया पुलिस अधिकारी के द्वारा, पुलिस के द्वारा। वो इसलिए क्योंकि किसान जो है कई दिनों से धरना पर बैठे हुए थे। एस जी वी एल कंपनी जो है पावर प्लांट लगा रही थी और उस पावर प्लांट लगाने के दौरान कई बीघा जमीन जो था वो अधिग्रहण कर लिया गया था, हड़प लिया गया था और उसका मुआवजा नहीं दिया गया था। और उसी को मांग के लिए यहाँ के जो किसान थे, जिनका जिनका जमीन उस पावर प्लांट में जा रहा था, वो लोग धरना प्रदर्शन पर बैठे हुए थे, लेकिन उनकी मांग को सुना नहीं जा रहा था और लगातार ये लोग कई दिनों से धरना पर प्रदर्शन कर रहे थे। लेकिन उसी बीच में आज से कुछ दिन पहले धरना प्रदर्शन पर बैठे हुए थे तो रात में पुलिस प्रशासन आती है और कई किसान के घर में घुस करके उनके परिवार वालों को मारा पीटा जाता है। और यहाँ तक ये भी होता है कि जो पुलिस अधिकारी होते हैं वो पुरुष पुलिस अधिकारी होते हैं और महिलाओं पर भी, किसान परिवार के महिलाओं पर भी अत्याचार करते हैं। और एक किसान जो हमारे साथ अभी यहाँ पर मौजूद हैं, इन लोगों के परिवार को भी पुलिस जो है मारे थे। क्या नाम हुआ चाचा?
रमाकांत सिंह।
यही घर है ना?
हाँ।
क्या हुआ था उस दिन?
उस दिन जब उनके घर में पुलिस द्वारा मार पिटाई हुई थी औरतों और बच्चियों को मारा गया।
हाँ। हाँ, हाँ। हाँ,
अब उस विरोध में यहाँ की जनता अब उस पुलिस के साथ मार पिटाई की, जिसमें दो चार पुलिस घायल भी हुए।
हाँ,
अब उसी तरह से।
अच्छा, उसमें महिला पुलिस थी कि नहीं?
नहीं थी, भी नहीं, भी नहीं।
महिला पुलिस नहीं थी, एक भी नहीं। अच्छा, किसके किसके घर में पुलिस जो है घुस करके पिटाई मारपीट किया था?
नरेंद्र तिवारी घर में।
हाँ।
उन्हीं के घर में, दूसरे घर में नहीं गई।
हाँ, एक ही घर में।
हाँ, दूसरे घर ताला दिया था, खटखटाया नहीं खोला, उनके घर केवाड़ी खुल गया।
हाँ, नहीं खोला। और अच्छा, वो खोल दिए, दरवाजा खोल दिए, इसलिए वो घुस के बस मारना पीटना
हाँ, खोल दिए। इसमें ढुक कर मारना पीटना शुरू किए, कोई बात नहीं कहा कि नहीं ये बात है, वो, वो मारना ही शुरू किए।
हाँ, बस मारना चालू कर दिए और बहुत पिटाई की है ना।
हाँ हाँ हाँ, पिटाई अब और तो बच्चियों को मार कर एकदम खा घायल कर दिया सब का।
बताइए, अब ये किसान, औरत बच्ची को भी मारा गया।
हाँ।
बताइए, ये सब किसान खेत में अन्न उपजाते हैं तो बैठ करके लोग ए सी में खाते हैं और ठंडा के मौसम में हीटर हीटर में बैठ के खाते हैं। बताइए, ये किसान लोग अगर एक साल तक एक साल तक किसान सिर्फ अपने खाने भर अन्न उपजाने लगे ना, तो भारत में जितने भी बड़े बड़े अधिकारी हैं, नेता हैं, वो इंटरनेट से, गूगल से खाना डाउनलोड करके खाइएगा। बताइए, ये लोग खाना, ये लोग अन्न उपजाते हैं, उसके बावजूद भी इनके अधिकार नहीं मिलता है, इनके अधिकारों को दबाया जाता है, तरह तरह की योजना ला दिया जाता है। इन्हीं के घर में, इनके घर, हाँ ये आइए, इधर इधर आइए, आइए, आव आव।
यहाँ के तो यहाँ के
देखिए, ये किसान है जो लगातार खेत में मेहनत करके अन्न उपजाते हैं और उस अन्न को उपजाने के बाद भी इनका सही दाम भी नहीं मिलता है और उसके बाद इनके जो जमीन होता है, जमीन को भी जबरदस्ती हड़पने का कोशिश किया जाता है। यहाँ पर S J V L company के द्वारा पावर प्लांट लगाया जा रहा था चौसा के मनारपुर गांव में, लेकिन इनके जमीन जो गया वो जमीन का मुआवजा नहीं मिल रहा था, इसलिए लोग धरना प्रदर्शन पर बैठे हुए थे। धरना प्रदर्शन पर बैठे हुए थे तो इनके घर में, आपके घर में घुस करके पुलिस, आपके पटीदार है, आपके आपके पटीदार थे, आप, आपके चाचा के घर में, इनके चाचा के घर में घुस करके पुलिस जो है मारपीट किया।
नहीं नहीं, हमारे पटीदार हैं, पटीदार हैं, हाँ दियाद हैं, पटीदार। हाँ जी।
आ, क्या हुआ था उस रात?
उस रात प्रशासन एकाएक पहुंची है, बहुत से प्रशासन थी, मतलब लगभग कुछ नहीं तो दस गाड़ी से ऊपर ही था। इन लोगों ने पहले केवाड़ी खुलवाया, केवाड़ी तो खुला नहीं, ऐसे सब सोया था जाड़ में।
हम्म
इन लोगों ने कैसे छत पर फान गए और सीढ़ी के रास्ते उतर करके अंदर का जो गेट है उसको ढकेल करके खोल करके और बच्चों को पीटने शुरू किया।
हम्म बच्चों को मारने लगे।
जित एक इतना बड़ा है और एक मान लीजिए शादीशुदा है लेकिन वो सब भाई से छोटा है, उन सबों को ठंडा पानी गिरा गिरा करके मारा।
हाँ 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 ठंडा पानी डाल के।
इसके बाद बच्ची लोग बोली कि भैया क्या करें, क्यों हमारे भाई को मार रहे हैं।
हम्म
इन लोगों ने उन बच्चियों को पीटने शुरू किया।
हाँ
उन दोनों बहनों को इतना पीटा कि आज आप जाइए देख लीजिए उनके दाग सटासट कबरा हुआ है पूरे बॉडी पर।
हाँ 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 हाँ
फिर इसके बाद उन लोगों ने एक और हमारे पटीदार हैं, उनके गेट पर लोग गए, गेट से दो दो या तीन जो भी फाना होगा उस समय इन लोगों ने लाइन को कटवा दिया था, पूरी गांव अंधेरा में था।
हाँ हम्म हम्म पूरे पूरे गांव में बिजली कटवा दिया।
हाँ, दो प्रशासन के लोग कूदे हुए थे, जिसको कुत्ता पाला गया है, उन लोगों ने थोड़ा टॉर्चर किया, कुत्तों ने किया कि नहीं किया ये तो क्लियरेंस नहीं है, लेकिन उन लोगों ने भाग गए।
हाँ हम्म हाँ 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 हाँ
जो फान रहा था उसको भी वो कुत्ता मतलब पकड़ना चाहा, वो कूद गए।
हाँ हाँ हम्म
फिर वहाँ से किसी और के दरवाजा पर गया, तब तक से ग्रामीणों ने में ये हो गया कि मतलब कि सिपाही आ गया है किसी के घर,
हम्म हाँ हाँ मारपीट कर रहा है। उसमें महिला सिपाही थी कि नहीं?
मारपीट चालू हो।
आप थे वहां पर?
दो दो सिपाही महिला थी, मात्र दो लड़की
तो अंदर में थी? अंदर गई थी?
अंदर में थी, लेकिन वो लोग कोने में खड़ी थी।
हाँ हम्म हम्म हाँ, वो पुरुष सिपाही।
पीटने का काम जो पुरुष है उन लोगों का काम था, और जो ये थाना प्रभारी है ये मुंह पर पट्टी बांधे हुए थे, हालांकि लोग सब पहचान रहे हैं, बच्चे बच्चे उनको पहचान रहे हैं।
हाँ, पुरुष सिपाही। हाँ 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 हाँ
इनकी एक आवाज थी, मारो, सिर्फ मारो, मात्र एक आवाज थी, मारो।
हाँ। अच्छा अच्छा, ये मार रहे थे क्यों? ये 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 अभी तक पता चला आप लोग का?
मार रहे थे।
हाँ
अभी आप आप जाकर देख लीजिए ना, आप पत्रकार हैं, देख लीजिए पूरा।
नहीं, अभी चलूंगा मैं, अभी चल रहा हूँ घर पर।
हाँ तो जाकर देख लीजिए, पूरा सादा कमरा हुआ है।
अच्छा, आप लोग क्या चाहते हैं अभी?
हम लोग चाहते हैं पहले जो हम किसानों पर जितने आज तक से एफ I R इन लोगों ने किया है, हम गिनती नहीं बता सकते कितने की है, लग, लगभग पाँच सात पार कर चुके हैं।
हाँ हम्म हाँ हाँ हम्म
इन सभी केसों को इन लोगों ने वापस अपना ले।
हम्म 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 हम्म
अभी पूरी गांव हमारे दहशत में है।
हम्म
बहुत से लोग अपने बाल बच्चा को लेकर भी गांव को छोड़ दिए, घर को छोड़ दिए, ताला लगा दिए हैं पुलिस के डर से।
पुलिस के डर से। अच्छा
कब आएगी, कब अटैक करेगी, ये कोई तो जानता नहीं है।
हाँ हम्म मांग, आपका मांग क्या है वो बताइए।
मांग हमारा है कि जो पहले एक हजार अंठावन एकड़ जो भूमि मुख्य प्लांट के लिया है, उसमें बहुत से बड़ा घोटाला किया है इन लोगों ने।
हाँ हाँ हम्म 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 अच्छा, आपकी जमीन किस रेट में दिया जा रहा था?
इन लोग उस घोटाले को जांच हो, जांच के दौरान जो किसानों का पैसा बन रहा है वो पहले मिलनी चाहिए, इसके बाद वो किसानों के बीच में आए और बात करें रेलवे लाइन और पाइपलाइन का।
हाँ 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 हम्म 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 पाइपलाइन का।
और जो जबरदस्ती ये लोग कर रहे हैं, पिलरिंग नापिंग जो भी है, जबरदस्ती मारपीट कर किसानों को उठा करके और थाना में हाजत में डाल डाल के इन लोगों ने उस जमीन को कोड़वा खनवा रहा है जबरदस्ती।
हम्म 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 हम्म
उनका ये लोग काम रोके, काम रोके। और जो आज का मूल्य बाजार है, जो अभी रेट चल रहा है, हाँ, उसका चार गुना तेरह जो एक्ट कहता है तेरह का जो एक्ट आया है ग्रामीण में चार गुना, जो आज का बाजार मूल्य है उसका चार गुना किसानों को मिलनी चाहिए।
हम्म जमीन का। हाँ हाँ मुआवजा मिलना चाहिए।
लेकिन एक किसान को प्रताड़ित करके कभी नहीं अब हम लोग देंगे।
हाँ,
जो जमीन नापी हो रही है उस जमीन को अब हम लोग नहीं देंगे। इन लोगों का ऑप्शन हम लोग बता रहे हैं, ये लोग नहर के अंदर से खुदवाई करके अपना पाइपलाइन ले जाएं और बगल से रेलवे लाइन ले जाएं।
आप लोग जमीन अब नहीं देंगे?
नहीं देंगे, किसी भी कीमत पर नहीं देंगे, भरी लड़ते लड़ते मर जाएंगे।
आपका भी जमीन जा रहा है?
पहले भी छह एकड़ गया है, आज भी दो एकड़ जा रहा है।
हाँ, पहले छह एकड़, अब दो एकड़।
और उस भी छह एकड़ का आज तक से मेरा भुगतान नहीं हुआ है, न नोटिस किया न आज तक भुगतान दिया।
हाँ, एक भी रुपया नहीं मिला।
इस इसी गांव में दो चार किसान वैसे हैं जिनको आज तक नोटिस नहीं दिया गया और नहीं तो उन लोगों का भुगतान किया गया।
हाँ हाँ, बताइए, ये है सच्चाई, ये सच्चाई है, असली सच्चाई। अच्छा, आइए आइए, आप कुछ कहने के लिए आए थे लेकिन आप बोलिए, आइए।
ज़्यादा हम नहीं, नहीं थे, हम नहीं नहीं हमारा जमीन तो सोलह एकड़ जा रहा है, सोलह एकड़ जा रहा है।
अच्छा, आप आप नहीं थे, आपका भी जमीन जा रहा है। इधर इधर से लो, इधर आइए। देखिए, सोलह एकड़ चाचा का जमीन जा रहा है, सोलह एकड़।
हाँ, एकड़ जो अट्ठाईस लाख हम लोगों को रुपया देकर और चुपचाप लगा गया,
अच्छा, हाँ, तो उसका रेट कितना होता है? सोलह एकड़ छत्तीस लाख मिला कितना?
छत्तीस लाख। हाँ, अट्ठाईस लाख।
अट्ठाईस लाख मिला, अभी और नहीं मिला है।
हाँ, नहीं, अब वही लोग बोलता है कि मारपीट करता है।
क्या बोलता है वो लोग? हाँ, आपका पूरा जमीन कितना है?
हाँ, किसानों से पूरा जमीन तो
नहीं नहीं, आपका कितना है? सिर्फ आपका, और सब चला गया उसी में।
सोलह एकड़ कह ही रहे हैं। हाँ, अब क्या करेंगे?
अब क्या कीजिएगा?
भीख मांगेंगे और क्या करेंगे?
सोलह एकड़ जब चला गया तब खेती कहाँ से कीजिएगा?
अब कहाँ से करेंगे?
झूठा सजा दिया रहा है, खाली झूठा,
अरे इधर आके बोलिए ना, आप पीछे से क्यों बोल रहे हैं? बोलिए।
खाली हम लोग के साथ झूठा वादा दिया रहा दिया जा रहा है।
हाँ, कैमरा उधर है।
आ, बार बार पुलिस हम लोग के सामने आ रही है, हम पुलिस को देखना नहीं चाहते हैं।
हाँ, आपका जमीन कितना गया है?
हमारा साढ़े तीन बीघा गया है गया है
साढ़े तीन बीघा गया। आपका पूरा जमीन कितना है?
हमारा साढ़े तीन बीघा था, था अभी साढ़े तीन बीघा है, सब चला गया।
आपका तीन ही बीघा जमीन है सर, और सब चला गया।
अब हम बताइए क्या कर सकते हैं?
वहीं पर खेत में था पूरा, जहां पर पावर प्लांट का रास्ता जा।
पूरा खेत वहीं पर था, बीच में, अब प्लांट एकदम बीच मध्य बीच में था।
हाँ,
हम लोग रहने का जगह नहीं है, पैसा तो सब खा पी के बराबर कर दिए। अब क्या करेंगे? भीख मांगे कोई भीख भी नहीं देगा।
खेती कहाँ करेंगे बताइए? इनका खेती और अब करने के लिए जगह नहीं बच रहा है।
रहने के लिए भी जगह नहीं है, रहने के लिए भी जगह नहीं है।
अन्य हाँ हाँ,
उस पर ध्यान सरकार कुछ नहीं ध्यान दे रही है, खाली बात बता बना बना कर जा रही है बस यहाँ से।
अब इनका जमीन चला गया, इनका खेत चला गया, और ये खेती करते हैं। और पूरे भारत में सबसे ज्यादा अगर कोई प्रताड़ित होता है तो वो किसान होता है। और किसान एक साल तक, एक साल तक, सिर्फ एक साल अपने खाने भर अगर अन्न उपजाना चालू कर देना तो पूरा पूरा जितने भी देश के बड़े बड़े जो नेता लोग हैं, अफसर लोग हैं, अब इंटरनेट से, गूगल से रोटी और सब्जी डाउनलोड करके खाएंगे, यही हकीकत है। लेकिन इन लोग का भी अधिकार नहीं मिलता है।
प्रशासन को देखना नहीं चाहते हैं, बाहरी बाहरी फोर्स को हम देखना नहीं चाहते हैं।
हाँ।
इसलिए आएगा तो हम लोग का माथा गर्म होगा, इसलिए कि वो रात में हम लोग के पास एक बार अटैक करता है, तो रात में हम क्या कर सकें, सोए हुए हैं, आकर मार पीट देगा, तो हम बाहरी पुलिस को देखना नहीं चाहते हैं।
हाँ। अच्छा। हाँ हाँ, बहुत डरे हुए आप लोग,
डर है वही कि रात में सोए हुए मार देगा तो क्या करेंगे, जगह रहेंगे तो आने नहीं देंगे।
कितना भयभीत है आप इनके बात से समझ सकते हैं। लेकिन फिर भी इनको अधिकार मिलेगा या नहीं मिलेगा ये हम नहीं जान सकते हैं। लेकिन जब से जब से मारपीट हुआ है, घर में घुस करके पुलिस ने मारा है, तब से यहाँ पर नेता लोग की भी लाइन लगी हुई है।
सरकार से बाई चांस बाई चांस हम गांव में नहीं है, हमारे घर में आकर के छोटे से बच्चों को औरतों को मार देगा, हम क्या करेंगे।
हाँ। हाँ,
तो इसलिए हम प्रशासन को देखना नहीं चाहते हैं इस इलाके में।
हम्म
हम सरकार से निवेदन करते हैं कि हमारी बातों को, हमारी समस्या को हल करके तब प्रशासन विदा करे या काम करे, अन्यथा मत आए कोई सरकार मत आए।
हम्म हम्म हम्म
कोई
आपकी मांग क्या है, आप चाहते क्या हैं?
हम लोग को उचित मुआवजा दे दे, हम लोग को नौकरी दे दे, तब हम काम करें, अन्यथा मत करें।
हाँ, हाँ हाँ, अच्छा, उसी पावर प्लांट में नौकरी चाहिए।
उसी जहाँ हम लोग का सुविधा मिले, प्राइवेट नौकरी मिले, सरकार में जीने के लिए कोई आधार चाहिए।
हाँ, अच्छा,
हाँ हाँ तो आधार चाहिए हम लोग को।
हम्म हम्म। तो ये किसान है, किसान की जो मांग है आप लोग ने सुना। अभी मैं बक्सर के चौसा में हूँ और बनारपुर गांव में हूँ। आप देख रहे थे C K T V India news, Chitranjan Kushwaha के साथ। नमस्कार, जय हिंद।